Govinda की पत्नी Sunita Ahuja एक इंटरव्यू के दौरान Krushna Abhishek पर अपनी भड़ास उतारते हुए नजर आए, जिसे सुनकर आप सभी शॉक्ड हो जाएँगे। कुछ समय से Govinda और उनके भांजे कृष्णा के बीच झगड़े चल रहे हैं और इस झगड़े ने एक बार फिर से अलग मोड़ ले लिया है। जब एक इंटरव्यू के दौरान सुनीता से कृष्णा के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कृष्णा के बारे में बातचीत करने से साफ इनकार कर दिया। Sunita Ahuja ने कहा, प्लीज उनके बारे में हमसे कुछ मत पूछिए, क्योंकि जो भी उन्होंने इंटरव्यू में कहा है वो सब झूठ है। मुझे पछतावा है कि मैंने उनकी देखभाल की। इस बीच इंटरव्यू में Govinda सुनीता को चुप कराते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं इतना ही नहीं, Govinda ने अलग तरीके से इस बात पर कहा है कि वो उस वक्त हर फैसला मेरी मां का होता था, हमने वो किया जो हम कर सकते थे। कृष्णा के पिता देवता के समान थे तो उनकी मां मेरी सबसे प्यारी बहनों में से एक थी। मैं किसी के बारे में कुछ नहीं कहूंगा, कोई मेरी प्रशंसा नहीं कर रहा तो धन्यवाद। कृष्णा और Govinda के बीच का विवाद कई साल पुराना है, जब किसी वजह से कृष्णा के शो पर Govinda नहीं आ पाए थे, जिस पर कश्मीरा शाह ने comment कर दिया और इस comment को Sunita Ahuja सुनकर काफी ज्यादा नाराज हो गई और वह कृष्णा और उनके पूरे परिवार से दूरियां बना ली। इस वीडियो में आप सभी अपनी राय हमारे साथ comment बॉक्स में शेयर जरूर कीजिए और इस चैनल के साथ में बने रहिए।